Hello friends, welcome to JANI TALKS. तो दोस्तों, hp police constable exam से संबंधित यह Mock test 25 रहने वाला है। यह 25वीं क्लास है। अगर इससे पहले की क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। और दोस्तों, जो ये है Mock test रहने वाला है, इसमें जीके, साइंस, hp gk, Hindi और इंग्लिश के प्रश्न रहने वाले हैं। तो दोस्तों काफ़ी बढ़िया जो क्लास है ये होने वाली है। और दोस्तों इसमें आपके कम से कम 25 प्लस क्वेश्चन तो सही होने ही चाहिए, तभी आपकी तैयारी जो है वो सही मानी जाएगी। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, जजिया was reimposed during the reign of. आपको बताना है दोस्तों, जो जजिया कर था वो किसके शासनकाल में दोबारा लगाया गया। तो दोस्तों ये जो जजिया कर था ये दोस्तों जो हो यह नॉन मुस्लिम पर लगाया जाता था, यानी कि जो हिंदू है उन पर यह कर लगाया जाता था। जजिया कर जो था यह हिंदुओं पर लगाया जाता था। और यहाँ पर पूछा है कि यह दोबारा किसके शासनकाल में लगाया गया था। तो दोस्तों मुस्लिम दिल्ली सल्तनत में भी यह लगाया जाता था और जो हो मुगल थे उनके समय में भी यह लगाया जाता था। लेकिन दोस्तों पंद्रह सौ उनासी में अकबर ने इसे समाप्त कर दिया था, लेकिन सोलह सौ उनासी में औरंगजेब ने इसे फिर से दोबारा लगा दिया था। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, औरंगजेब। अगला प्रश्न है, who was the first governor general of Bengal. Bengal का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो आपने बताना है Robert Clive, Warren Hastings, William Bentinck या फिर लॉर्ड कॉर्नवालिस। तो दोस्तों बंगाल का जो प्रथम गवर्नर जनरल था वो था वारेन हेस्टिंग। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका सही हो जाएगा। और दोस्तों बात करें भारत के प्रथम गवर्नर जनरल की, तो दोस्तों वो थे विलियम बेंटिंक। तो और यहाँ पर पूछा है बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल, तो वो हो वारेन हेस्टिंग, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, permanent settlement was a feature of. स्थायी बंदोबस्त किसका लक्षण था? तो दोस्तों जो स्थायी बंदोबस्त था, परमानेंट सेटलमेंट थी, यह जमींदारी सिस्टम यानी कि जमींदारी व्यवस्था का लक्षण था। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और इसे सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में दोस्तों लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा जो हो आपका बंगाल, बिहार और उड़ीसा का क्षेत्र है उसमें लागू किया गया था। अगला प्रश्न है, the founder of All India Muslim League was. आपने बताना है जो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी दोस्तों उसके संस्थापक कौन थे? तो दोस्तों ऑल इंडिया मुस्लिम लीग जो थी उसके जो संस्थापक थे वो आगा खान और सलीमुल्लाह खान थे। तो इसमें दोस्तों ये ऑप्शन सी और डी जो है ये दोनों सही हो जाएंगे। इसकी जो स्थापना थी दोस्तों वो उन्नीस सौ छह में करी गई थी आगा खान और नवाब सलीमुल्लाह खान के द्वारा। तो आपने याद रखना है।
और जो ये है ऑल इंडिया मुस्लिम लीग थी दोस्तों, इसका जो मुख्यालय था वो था लखनऊ में। और दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण सूचना है, अगर आप hp police constable exam की तैयारी कर रहे हैं और एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं तो जो Pariksha App है वो आपके लिए बेस्ट टेस्ट सीरीज़ लेके आया है। और दोस्तों जल्दी से जाइए और Pariksha App की टेस्ट सीरीज़ को परचेज़ करिए, क्योंकि दोस्तों कुछ ही दिनों में इसके जो प्राइजेज़ हैं वो बढ़ने वाले हैं। काफ़ी स्टूडेंट्स ने इसकी जो टेस्ट सीरीज़ हैं वो परचेज़ कर ली हैं और दोस्तों डिमांड ज़्यादा होने के कारण इसके जो प्राइस हैं वो पचास से सौ रुपये बढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों जल्दी से आप जाइए और अगर आप इन टेस्ट सीरीज़ को परचेज़ करना चाहते हैं तो आप कूपन कोड जानी फिफ्टी यूज़ कर लेना, जिससे आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और जो ये टेस्ट सीरीज़ है ये आपको कम कीमत पर अवेलेबल हो जाएंगी। दोस्तों कुछ ही दिनों में, एक दो दिनों में इसके प्राइस जो हैं वो बढ़ने वाले हैं। अगर आप लेना चाहते हैं तो आप जल्दी से ले सकते हैं, बाद में आपको ज़्यादा जो पैसे हैं वो देने पड़ेंगे। तो दोस्तों अगर आप इस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं Pariksha App को, तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं अगले प्रश्न से। अगला प्रश्न है, the rock cut temples of Mahabalipuram were built under the patronage of. दोस्तों यहाँ पर पूछा है महाबलीपुरम के जो शैलकृत मंदिर है वो किसके संरक्षण में बने थे? तो ये बने थे जो पल्लव राजाएं थे, तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, पल्लव राजाओं के संरक्षण में। और दोस्तों जो पल्लव वंश था इसकी जो राजधानी थी वो भी महाबलीपुरम थी। अगला प्रश्न है, where did the traveller Ibn Battuta come from? यात्री इब्न बतूता कहाँ से आया था? तो ये आया था दोस्तों मोरक्को से। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, मोरक्को से आया था इब्न बतूता। और यह जो दिल्ली सल्तनत थी उसमें मोहम्मद बिन तुगलक जो थे उनका शासन था और उन्होंने इन्हें काजी के पद पर भी नियुक्त किया था। अगला प्रश्न है, the kingdom of Vijayanagar was founded by. Vijayanagar राज्य की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की जो स्थापना थी वो दो भाइयों के द्वारा करी गई थी, हरिहर और बुक्का। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में करी गई थी और इनकी राजधानी जो थी वो थी हम्पी। अगला प्रश्न है, Gita Govinda was the famous poem was written by. तो दोस्तों गीत गोविंद जो थी आपने बताना है इसकी रचना किसके द्वारा करी गई थी। दोस्तों जो गीत गोविंद थी इसकी जो रचना थी वो प्रसिद्ध कवि जयदेव के द्वारा करी गई थी। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, जयदेव के द्वारा करी गई थी गीत गोविंद की रचना। अगला प्रश्न है, which one of following office is held during the pleasure of the president of India. निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति की छुट्टियों के दौरान उनका पद संभालता है? तो दोस्तों जब भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं वो छुट्टियों पर होते हैं तो उनके जो पद है वो संभाला जाता है दोस्तों किसी राज्य के राज्यपाल के द्वारा या फिर जो अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया होते हैं। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, governor of a state, option C जो है वो सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, who will decide the office of profit, लोक सॉरी लाभ के पद का निर्णय कौन करेगा? तो दोस्तों जो लाभ का पद होता है उसका जो निर्णय है वो भारत के राष्ट्रपति और जो स्टेट होता है उसके गवर्नर जो होता है उसके द्वारा किया जाता है। तो ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, और साथ में यहाँ पर गवर्नर भी आ जाएगा। अगला प्रश्न है, how many types of writs can be issued by the Supreme Court. तो आपको बताना है दोस्तों उच्चतम न्यायालय जो होता है, सुप्रीम कोर्ट जो होता है, सर्वोच्च न्यायालय, उसके द्वारा कितनी प्रकार की याचिकाएं जो हैं वो जारी की जा सकती हैं। तो दोस्तों उसके द्वारा जारी की जा सकती हैं पांच रिट। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा। अनुच्छेद बत्तीस में है पांच जो रिट है वो हैं। आप उनके जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें आप पांच रिट जारी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, which one of following state does not have a bicameral legislature. तो आपको बताना है दोस्तों कौन से राज्य में द्विसदनी विधानमंडल नहीं है। तो ये नहीं है मध्य प्रदेश में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। बाकी उत्तर प्रदेश, बिहार, कर्नाटक दोस्तों, महाराष्ट्र, पहले जम्मू कश्मीर में भी थी, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में यह द्विसदनी विधानमंडल थी। अगला प्रश्न है, which of following subjects lies in the concurrent list. निम्नलिखित में से कौन से विषय समवर्ती सूची में सम्मिलित हैं? तो आपको बताना है इनमें से कौन से जो विषय हैं वो समवर्ती सूची में सम्मिलित हैं। तो इसमें सम्मिलित है एजुकेशन, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। दोस्तों समवर्ती सूची में वो विषय शामिल होते हैं जिसमें राज्य सरकारें और केंद्र सरकारें दोनों कानून बना सकती हैं। और ये जो सूचियां हैं दोस्तों, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट, ये संविधान की सातवीं जो अनुसूची है उसमें शामिल हैं। अगला प्रश्न है, how much of the earth's land surface is desert. पृथ्वी की भूसतह का कितना भाग रेगिस्तान है? दोस्तों यहाँ पर पूछा है जो पृथ्वी की जो भू सतह है उसका कितना भाग रेगिस्तान है। तो इसका ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, वन बाई थर्ड। वैसे दोस्तों टोटल बात करें तो आपको पता होगा जैसे जो पृथ्वी है उसके इकहत्तर परसेंट भाग पर पानी है और ट्वेंटी नाइन परसेंट भाग पर लैंड है, लेकिन जो लैंड है ट्वेंटी नाइन परसेंट उसमें भी जो उसका वन बाई थर्ड है वहाँ पर रेगिस्तान है। अगला प्रश्न है, oceanic waves caused by an earthquake were sorry are known as. आपको बताना है भूकंप के कारण उठने वाली महासागरीय तरंगों को क्या कहते हैं। तो दोस्तों जो भूकंप के कारण उठने वाली महासागरीय तरंगें होती हैं उनको कहा जाता है सुनामी। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और सुनामी जो है यह जापानी भाषा का शब्द है। और दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी अवश्य सब्सक्राइब कर दें ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए।
अगला प्रश्न है, the deepest ocean of the world is, विश्व का सबसे गहरा महासागर है। तो दोस्तों विश्व का जो सबसे गहरा महासागर है वो है प्रशांत महासागर। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और सबसे बड़ा महासागर जो है वो भी प्रशांत महासागर है और इसमें सबसे गहरा गर्त जो है वो है मेरियाना ट्रेंच, फिलीपींस के पास। अगला प्रश्न है, Palk Strait lies between, Palk जलडमरू मध्य किसके बीच स्थित है? तो दोस्तों जो पाक जलडमरू मध्य है ये स्थित है भारत और श्रीलंका के बीच। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, भारत और श्रीलंका। अगला प्रश्न है, India is the largest producer and exporter of, तो आपने बताना है भारत का सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक कौन सा देश है? मतलब कौन कौन सी चीज़ का भारत जो है सबसे बड़ा उत्पादक भी है और निर्यातक भी है? तो दोस्तों इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, माइका जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अभ्रक, इसे अभ्रक भी कहा जाता है। अभ्रक का भारत सबसे बड़ा उत्पादक और निर्यातक है। वर्ल्ड का सिक्सटी परसेंट माइका जो है वो भारत के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। अगला प्रश्न है, light year is a unit of, प्रकाश वर्ष जो है आपको बताना है दोस्तों किसका मात्रक है, टाइम का, डिस्टेंस का, लाइट का या फिर नन ऑफ these. तो दोस्तों जो लाइट ईयर है यह दूरी का मात्रक है, यानी कि डिस्टेंस का, तो ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, दूरी का मात्रक है। अगला प्रश्न है, which is the fastest mode of heat loss, आपको बताना है ये साइंस के प्रश्न शुरू हो गए हैं, निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्मा व्यय का सबसे तीव्र माध्यम है? तो दोस्तों सबसे जल्दी जो हीट लॉस होती है वो होती है कन्वेक्शन में, यानी कि संवहन में। तो इसका ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा, कन्वेक्शन में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, सोप इज सोडियम और पोटेशियम साल्ट ऑफ, आपको आपने बताना है सोडियम साबुन जो है वो सोडियम या पोटेशियम का लवण है, इनमें से स्टीयरिक स्टीयरिक अम्ल का, ओलिक अम्ल का या फिर पामिटिक अम्ल का। तो दोस्तों साबुन जो है वो सोडियम और पोटेशियम साल्ट है, इन तीनों का स्टीयरिक एसिड, ओलिक एसिड और पाल, पाल्मिटिक एसिड। तो इसका ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, ये सभी इसका सही उत्तर हो जाएगा, यह सभी। अगला प्रश्न है, which of the following is responsible for blue baby syndrome, निम्नलिखित में से कौन सा ब्लू बेबी सिंड्रोम के लिए उत्तरदायी है, आपने बताना है। तो दोस्तों ब्लू बेबी सिंड्रोम के लिए जो उत्तरदायी है वो है नाइट्रेट, ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, नाइट्रेट जो है वो ब्लू बेबी सिंड्रोम के लिए उत्तरदायी है। अगला प्रश्न है, curd is sour due to presence of, किसकी उपस्थिति के कारण दही जो है वो खट्टा होता है? तो काफ़ी आसान प्रश्न है दोस्तों, दही जो है वो खट्टा होता है लैक्टिक अम्ल की उपस्थिति के कारण, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, लैक्टिक अम्ल।
अगला प्रश्न है, opium is obtained from poppy in the form of. पोस्ता से अफीम किस रूप में प्राप्त होती है, आपने बताना है। तो दोस्तों पोस्ता से अफीम जो प्राप्त होती है वो लेटेक्स के रूप में होती है, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा, क्षीर के रूप में। अगला प्रश्न है दोस्तों, अब hp gk के प्रश्न शुरू हो रहे हैं। hp gk का पहला प्रश्न है, the lake Chandratal in which district of HP. Himachal Pradesh के किस जिले में चंद्रताल झील है? तो काफ़ी आसान प्रश्न है दोस्तों, चंद्रताल और सूरजताल जो झीलें हैं वो है लाहौल स्पीति में। ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, लाहौल स्पीति। और इसी झील को जो चीनी यात्री हेनसांग था उसने लोहित सरोवर के नाम से पुकारा है। अगला प्रश्न है, the Churdhar mountain range in which district of HP. Churdhar पर्वत श्रृंखला जो है दोस्तों वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है, आपने बताना है। तो ये पड़ती है सिरमौर, ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, सिरमौर में। अगर दोस्तों आपको इसकी हाइट पता है तो आप कमेंट करके अवश्य बताएं। अगला प्रश्न है, the Bhimakali temple is in. Bhimakali मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों जो भीमा काली मंदिर है यह है सरहान में, शिमला के सरहान में। तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, सरहान में है भीमा काली मंदिर। और दोस्तों करसोग जो है, मंडी का करसोग, यहाँ पर कामाक्षा देवी का मंदिर है। अगला प्रश्न है, the Gandhi murder trial was held in in Shimla in the building known as. Gandhi हत्या का मुकदमा शिमला के किस सुविख्यात भवन में चला था? तो ये चला था दोस्तों पीटर हॉफ में। ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा, पीटर हॉफ में। और दोस्तों उन्नीस सौ इक्यासी में ये भवन जलकर राख हो गया था। और रोथनी कैसल जो है यह जो ए ओ ह्यूम थे उनका निवास स्थान था। अगला प्रश्न है, अब जो प्रश्न है दोस्तों यह हिंदी और इंग्लिश से हैं। पहला इंग्लिश का प्रश्न है, antonym of the word augment. तो आपने दोस्तों ऑगमेंट वर्ड का एंटोनिम बताना है, यानी कि इसका विपरीतार्थक बताना है। तो दोस्तों ऑगमेंट वर्ड का जो अर्थ होता है वो होता है वृद्धि। तो इसने आप इसका जो सही एंटोनिम हो जाएगा वो हो जाएगा डिक्रीज। ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मीनिंग ऑफ द ईडियम. आपने इस ईडियम का मीनिंग बताना है। ईडियम है पुट वंस फुट डाउन। तो दोस्तों इस जो ये जो ईडियम है इसका जो अर्थ हो जाएगा वो हो जाएगा to be firm about something, किसी चीज़ के बारे में दृढ़ निश्चय करना। पुट ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, here is a document that dash dash your signature. यहाँ पे ब्रिंग्स आएगा, प्रोवाइड्स आएगा, वेयर आएगा या फिर सपोर्ट आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर here is a document that bears your signature, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ऑप्शन सी सही हो जाएगा, यहाँ पर बेयर्स आएगा, बेयर्स योर सिग्नेचर। अगला प्रश्न है हिंदी से, आंख मूंदना मुहावरे का अर्थ है। तो दोस्तों जो आंख मूंदना मुहावरे का अर्थ होता है वो होता है मर जाना। तो ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, मर जाना इस मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा।
अगला प्रश्न है दोस्तों, अगला और अंतिम प्रश्न है इस वीडियो का, शुद्ध शब्द आपको बताना है अभ्यंतर जो है वो किस तरह लिखा जाता है। तो दोस्तों अभ्यंतर जो है ऑप्शन सी सही हो जाएगा, अभ्यंतर जो है वो इस तरह लिखा जाता है, आपने याद रखना है। तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताएं, आपके कितने प्रश्न सही हुए इस Mock test में। अगर आपके 25 प्लस प्रश्न सही हो गए होंगे दोस्तों तो आपकी तैयारी बिल्कुल सही डायरेक्शन में है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, God bless you all.